नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में एंबुलेंस के किराए को लेकर। बिहार में कोरोना की दूसरी लहर से सबसे ज़्यादा लोगों की मौत हुई है। अस्पतालों में मरीज ऑक्सीजन और बेड की भारी किल्लत से जूझ रहे हैं, तो वहीं एंबुलेंस चालकों का मनमाना रवैया भी काफ़ी परेशान कर रहा है। खासकर प्राइवेट एंबुलेंस चालक आपदा को अवसर के रूप में जुटा रहे हैं। ऐसे में मरीजों के परिजनों से एंबुलेंस के चालक मनमाना पैसा वसूल रहे हैं। मजबूरी में परिजनों को पैसा देना भी पड़ रहा है। ऐसे में बिहार सरकार ने प्राइवेट एंबुलेंस चालकों की मनमानी पर लगाम लगाने का फैसला किया है। बिहार में मात्र 400 एंबुलेंस ही हैं पंजीकृत। बिहार में लगभग 400 एंबुलेंस ही हैं पंजीकृत। इस पंजीकृत एंबुलेंस में पशुओं को ढोने वाली गाड़ियां भी है। वहीं ऐसी गाड़ियां जो बोलेरो या अन्य को एंबुलेंस के रूप में परिवर्तित किया जाता है, उसे दूसरी श्रेणी के तौर पर परिवहन विभाग पंजीकृत करता है। दूसरी श्रेणी में पंजीकरण होने के कारण उसमें से एंबुलेंस की पहचान मुश्किल हो जाती है। गाड़ी चालक इसी का फायदा उठाते हुए जांच अभियान में अगर कभी एंबुलेंस की जांच होती है तो वह दूसरी श्रेणी में अपने आप को पंजीकृत बताकर बच निकलते हैं। प्राइवेट एंबुलेंस के मनमाने रवैये के बाद से अब बिहार सरकार ने बड़ा एक्शन लिया है, जिसमें सभी प्रकार के प्राइवेट एंबुलेंस का किराया किलोमीटर के हिसाब से फिक्स कर दिया गया है। इस फिक्स रेट से अधिक पैसे वसूलने पर कार्रवाई की भी बात कही गई है। सरकार की तरफ से जारी किए गए आदेश में साफ साफ कहा गया है कि सरकार को सूचना मिली है कि कोविड 19 महामारी से उत्पन्न परिस्थिति में निजी एंबुलेंस चालकों के द्वारा मनमाना किराया वसूल किया जा रहा है, जिससे मरीजों के परिजनों को काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। सरकार ने गंभीरता से इसका संज्ञान लिया है। इसके साथ ही यह भी कहा गया कि एंबुलेंस का दर निर्धारण हेतु स्वास्थ्य विभाग एवं परिवहन विभाग ने आपसी समन्वय से गठित समिति के द्वारा विस्तृत समीक्षा उपरांत राज्य भर में निजी एंबुलेंस का किराया निर्धारित करने की अनुशंसा की है। इस एंबुलेंस में बेसिक लाइफ सपोर्ट सिस्टम एवं जीवन रक्षक दवाएं एवं प्रशिक्षित स्वास्थ्यकर्मी उपलब्ध रहेंगे। हालांकि निर्धारित दर से अधिक मनमाना किराया लेने वालों पर सरकार ने कानूनी कार्रवाई भी करने का आदेश दिया है। शिकायत के लिए टोल फ्री नंबर, वह नंबर है zero six two zero two seven five one one zero seven पर कॉल कर सकते हैं। सरकार द्वारा साफ कहा गया है कि यदि इस रेट से अधिक कोई भी एंबुलेंस चालक पैसा वसूलता है तो उसके खिलाफ सख्ती से कार्रवाई की जानी चाहिए। आइए अब हम जान लेते हैं कि आखिर वो कौन सा किराया है और किस दर पे कैसे मिलेगा। वाहन जो है 50 किलोमीटर से अधिक के की दूरी पर जाएगा तब फिर आपको किस तरह का किराया देना होगा। छोटी कार जो सामान्य गाड़ियां हैं वो अगर 50 किलोमीटर के रेंज तक जाएगी तो पंद्रह सौ रुपया देना होगा। अगर उससे आगे जाती है तो पर किलोमीटर अठारह रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से दी जाएगी। छोटी कार जो कि एसी है उसके लिए सामान्य जो किराया है वो सत्रह सौ रुपया है। अगर वो पचास किलोमीटर से आगे जाती है तो प्रति किलोमीटर अठारह रुपया के हिसाब से आपको देना होगा। वहीं जो तीसरे कैटेगरी रखी गई है उसमें है बोलेरो, सुमो, मार्शल, जो सामान्य इसका किराया वो है अठारह सौ रुपये।
अगर आप 50 किलोमीटर से ज़्यादा दूरी का अगर सफ़र करते हैं वो गाड़ी तो उसमें अठारह रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से वो किराया आगे बढ़ेगा। वहीं बोलेरो सुमो मार्शल जो कि एसी गाड़ी अगर है तो इसका किराया जो है इक्कीस सौ रुपया है पचास किलोमीटर के अंदर तक का। और अगर हम पचास किलोमीटर से बाहर अगर हम जाएंगे तो अठारह रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से इसमें जुड़ता जाएगा। वहीं अगर हम बात करें taxi, city ride, winger, tempo का, तो ये जो इसका जो किराया है वो पच्चीस सौ रुपया है पचास किलोमीटर के रेंज तक का। और अगर हम पचास किलोमीटर से आगे अगर हम जाते हैं तो ये जो है पच्चीस रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से आगे बढ़ेगा। और इसमें जो है उन्होंने सीट भी निर्धारित कर रखा, तो चौदह से बाईस सीट वाली ये गाड़ियां हैं जिसमें maxi, city ride, winger, tempo ये आते हैं। और इसके तहत उन्होंने चौदह से बाईस सीटों का निर्धारण भी किया है। इसके बाद जो गाड़ियों का जिक्र किया गया है उसमें है जाइलो, स्कॉर्पियो, क्वालिस, टोयोटा। ये जो गाड़ियां अगर एसी में है तो इसमें पच्चीस सौ रुपये किराया है। और इसका भी जो दर बताया गया है कि अगर आप पचास किलोमीटर के बाहर जाते हैं तो फिर पच्चीस रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से आपको किराया देना होगा। तो बिहार सरकार लगातार कोविड को लेकर सजग है, कोविड को लेकर एक तरह से हम कर लें कि एक्शन के मोड में है। कई बार ऐसे मामले सामने आए थे जिसमें एंबुलेंस में ज़्यादा किराया वसूलने की बात कही गई थी। ऐसे में जो है अब बिहार सरकार ने एंबुलेंस पर नकेल कसने के लिए किराया जो है उन्होंने निर्धारित कर रखा है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।